हमने अपसे पहले आपको दिखाया था कि हमने अपनी बाइक में क्या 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 काम कराया है और हम क्या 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 कराने जा रहे हैं और आपनी वीडियो में देखी लिया होगा कि हमने क्या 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 काम करा चुके हैं अपनी बाइक में तो गाइस मैं आपको बदा दू मैंने इसका अभी तक average चेक किया है तो दोस्तो इसका average हमें काफी ज्यादा कम देखने को मिलेगा जी हाँ दोस्तो जब भी हम engine को एक बार खुलवा के बंदवाते हैं तो उसका average काफी ज्यादा कम आता है जी हाँ mileage बहुत ही ज्यादा कम आता है और वही मेरे साथ हुआ, मुझे लगा कि मैंने इसके अंदर कुछ ऐसा गलत काम करा दिया जाकि इसकी वज़ा से इसका average कमा रहा है, बट ऐसा कुछ नहीं है, मैंने लोगों से भी सुना और मिस्तरी से भी मैंने मालूम किया कि इतना average क्यों कमा रहा है इसका, मिस्तरी ने भी 35 km का average आया था और अभी दोबारा से मैंने पैटल लाया है तो अभी मैं चेक कर रहा हूँ कि कब तक कितना average निकलने वाला है तो दोस्तो जल्दी मैं वीडियो में आपको तुरंद बताऊँगा कि कितना average मेरी bike ने दिया है जिहां गाइस मैं बात कर रहा हूँ अपने इस bike के बारे में जो कि Hero Splendor 2013 मोडल है जिसके engine में fault आ चुका था तो दोस्तो इसी के उपर मैंने आपको वीडियो बनाने की सोची तो इसका mileage काफी ज्यादा कम आ रहा था तो दोस्तो हमने देखा इसका mileage कितना आ रहा है तो इसका mileage लंसम 50 kmpl के आसपस आ रहा था जो कि काफी कम था तो हमें लगा कहीं न कहीं इसका mileage ज्यादा ही कम है उसके बाद में हमने फिर भी इसके उपर ऐसा experiment करने की कोशिश की है कि जिससे mileage बढ़ जाता है और मैं भी आपको बताने जा रहा हूं कि कहां से इसका mileage बढ़ जाता है कहां से इसका petrol कम खाने का खर्चक कम आता है तो दोस्तो यह जो सुईधा होती है वो होती है कार्बोरेटर के अंदर आप कार्बोरेटर के तरफ मैं आपको लेकर चलता हूं यह दोस्तो यह चीज जो है यह है कार्बोरेटर तो इसी से हम इसका पूर एक बाइक के फिल को कंट्रोल करते हैं यह हमारी चोक होती है और यह हमारे ON of का बटन होता है यह स्विच बोल सकते हैं जो कि टंकी से पेट्रॉल को आने और जाने के रास्ते में लगा होता है और दोस्तों, यहां पर होती है aggregator का एक नट. देखो इसका mileage काफी अच्छा आने वाला है तो अगर आपकी bike का भी mileage का मा रहा हो तो इसको हलका tight करके देखें और इतना tight करें कि गाले बंद भी ना हो और आपकी गाले start भी रहे और mileage पे भी काफी अच्छा फरक पड़ जाए तो दोस्तों ये वाला जो switch है इसी से आप mileage को ठीक कर सकते हैं तो दोस्तों हमने पहले भी आपको वीडियो को दायता है हमारी bike में काफी ज्यादा problem आ रही थी और हमने अपने mileage को ठीक भी कराया था और पर मिस्तिरी ने बोला कि आपकी गाली का mileage अच्छा आ जाएगा उसने चेक करने के बाद में तो दोस्तों इसी तरह है जो भी चीजे हैं आप देखी सकते हैं वीडियो में तो हम तो ज़्यादा ज़्यादा कोशिश करते हैं कि अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा knowledge दे सकें तो दोस्तों आप देखी सकते हैं है hero splendor 2013 model bike तो guys आपने वीडियो में देखी लिया होगा कि हमारी bike ने कितना mileage दिया है जी हाँ दोस्तों यही mileage रहने वाला है आपका और आप इसकी पहली service कराने के बाद में और भी इसका mileage बढ़ जाएगा जैसा कि मैंने मालूम किया है और जैसा कि mechanic ने मुझे बताया है तो guys इसका fuel leverage 50 kmpl मतलब 50 km per liter का mileage आया है जी हाँ दोस्तों जो की काफी ज़्यादा कमाल का mileage होने वाला है आपके लिए तो दोस्तों अगर आप भी कोई नए engine को बंदवा रहे हैं तो उसको ठीक तरह से बंदवाएं अगर उसके अंदर minor से minor problem भी है तो उसको भी आप मिस्तरी से बोलकर कि कहें कि इसको replace कर दे ना कि इसको चलाने वाला काम करें अगर गाईस हमारी ये वीडियो आपको पसंदे तो वीडियो को लाइक जरू करें अगर चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्स्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी दबा दे अगली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए जी हाँ दोस्तों फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ तो तब तक के लिए गुडबाई टेक कियर